पेट्रोल डीजल की कीमतों में आग लगती नजर आई है दिल्ली में पेट्रोल 91 रुपे के पार पेट्रोल की कीमत में 28 पैसों की बढ़ोतरी हुई है लगतार बढ़ रहे हैं और इसका सीधा सीधा असर आम चंता की जेब में पढ़ रहा है बड़ी ख़बर आपको बता रहे है एक तरफ कोरोना है दूसरी तरफ महंगाई है आम लोग आम चंता करे तो क्या करे इस तरीके से दिल्ली में पेट्रोल डीजल के जो दाम है उसमें एजापा लोगों को परिशानी देता नजरा रहा है और चली एक और बड़ी ख़बर लेकिन दुखद ये ख़बर है दरसल राई बरेली से बीज़िपी विधायक का निधन हो चुका है सलोन विधान सबा से बीज़िपी विधायक दल पहदूर कोरी का कोरोना संक्रमित होन सलोन विधान सबा से बीज़िपी विधायक के रही भादूर कोरी जिनका कोरोना से निधन हो गया एक और बड़ी ख़बर आपको बता देते हैं जारगन के हज़ारी बाग में शादी के एक हपते बाद ही दूले की कोरोना से मौत हो गई ये दुखत खबर सामने आई है शादी से दो दिन पहले हुए बुखार को परिवार वालों ने नजर अंदास कर दिया था धीरे धीरे दुले की तब्यद बिगड़ती गई और कोरोना पर लापरवाही ने दुले की जान ले ली है तो देखे किस तरीके से कोरोना यहाँ पर लोगों की जिन्दगी को तबाह कर रहा है लोगों की जान ले रहा है शादी से दो दिन पहले दुले को बुखार आ रहा था घरवालों ने ये समझा कि ये मामुली बुखार होगा इसको सीरियस नहीं लिया लेकिन इसी बुखार ने दुले की जान ले ली है दो दिन पहले शादी से दो दिन पहले ही बुखार आ रहा था राजुस्तान में 10 मई से 15 दिन के लिए संपूर लोकडाउन लगाया गया है 10 मई सुबा 5 बजे से 24 मई सुबा 5 बजे तक लोकडाउन अब राची में रहेगा मंदिर परिशित की बैठा के बाद गहलोज सरकार का ये बड़ा पैसला सामने आया इसके संकेत पहले से ही मिल चुके थे 31 मई तक विवाह समारो आयोजन पर रोक लगा दी गई है विवाह समारो में डीजे बारात निकाती पृति भोज की अनुमती अब नहीं होगी और साथी शादी में बैंड बाजा हलवाई टेंट की भी अनुमती नहीं है घर पर दुलहा दुलहन फेरे ले सकेंगे या फिर कोट मैरिज कर सकेंगे तो देखे तमाम पाबंदिया लगाई गई है संपूर लोकडाउन लगाया गया है क्योंकि लगाता लोगों की जान जा रही है और ऐसे में सरकार ये पूरी कोशिश कर रही है कि कैसे लोगों को बचाया जा सकेंगे और इसलिए तमाम पाबंदिया राज्यों में लगाई जा रही है तो देखे लोगडाउन ही एक ऐसा विकल्प नजर आता है जब सारे रास्ते बंद हो जाते हैं तो फिर कहीना कहीं सरकार को ये लगता है क्योंकि एक्सपर्ट लगातार ये बात कह रहे हैं कि लोगडाउन ही है अगर हमें कोरुना की चेंड को तोड़ना है तो देखे राजिस्तान जहां पर लगातार जो संक्रमेंतों की संक्याती वो बहुत रफ्तार के साथ बड़ते ही नजर आ रहे थी और इस बीच एक और बड़ी ख़बर भी आपको बता देते हैं बड़ते कोरुना संक्रमेंट के बीच दिल्ली सरकार का बड़ा फैसला सामने आया है आंद्र तिलंगाना से आने वालों को 14 दिन का कॉरिंटीन अब जरूरी होगा ये दिल्ली सरकार का बड़ा फैसला आपको बता रहे हैं बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं तीन दिन पुरानी कोरुना नेगितिव रिपोर्ट और इसी के साथ अगर आप लेकर आते हैं तो साथ दिन का कॉरिंटीन आपको करना होगा वेक्सीन के दोनों डोज अगर आप ले चुके हैं तो आपको साथ दिन का फिर भी कॉरिंटीन करना होगा, आंध्र तिलंगाना में नया वेरिंट मिलने के बाद ये पैस्ता लिया गया है ताकि जो लोग हैं वो और संक्रमित ना हो, ऐसे में कॉरिंटीन तो आपको करना होगा, लेकिन कितना कॉरिंटीन आपको करना होगा, कित गुरुवार को 63,842 लोग ऐसे भी हैं जो ठीक हुए है तो राहत भरी खबर भी सामने आई है लेकिन महराष्ट लगातार चिंता के सिती में पूरे देश में सबसे ज़ादा भयावे हाला जो हैं वो महराष्ट में ही बने हुए है एक और बड़े खबर आपको बता देते हैं मुंबई में घट रही है कोरुणा की रफ़तार एक पूरी राहत खबर महराष्ट के मुंबई से 24 घंटे में 3056 नए मामने दर्ज हुए है गुरुवार को 69 लोगों की कोरुणा से मौत भी हुई है मुंबई में रिकवरी रेट की अगर बात करें तो 90 फिसदी ये पहुँ जा रही है कोरुणा की रफ़ता थम नहीं रही है बीते 24 घंटे में 26,622 नए के इस राज्य से सामने आए है गुरुवार को यूपी में कोरुणा से 350 लोग ऐसे हैं जो अपनी जान गवा चुके हैं अब तक यूपी में 14 लाग से ज्यादा लोग संक्रमित हो चुके हैं त पुरुणा के बढ़ते संक्रमन को देखते हुए रेलवे का बड़ा फैसला सामने आया है रेलवे 29 शेहरों से चलने वाली 28 ट्रेने नौ मई से रद्द कर दी हैं तो देखिए आठ जोड़ी शताब्दी हैं दो दुरंतों हैं दो राजधानी रद की गई हैं नौ मई से अ